तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए, मटर पोहा बनाने के लिए यहाँ पर हम दो बड़े साइज़ का प्याज है, जिसे कट करके रख लिए। तीन से चार हरी मिर्च है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च का उपयोग कीजिएगा, जैसे हम पीस से चीरा लगा के रख लिए। और थोड़ी सी हरी मटर है तो ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें से मटर लेंगे, करीब पे एक कटोरी के करीब हम मटर लेंगे, छोटी कटोरी के करीब। और इसके साथ ही हम इसमें चूड़ा लेते हैं। ये देखिए, ये छोटी कटोरी है, इस छोटी कटोरी से चार कटोरी यहाँ हम चूड़ा लिए हैं, जिसे पोहा कहते हैं, और इसे अब हम चलनी में रखकर थोड़ा सा इसे वॉश कर लेते हैं, धो लेते हैं। हम इसे देखिए चलनी में डाल दिए, अब इसे हम थोड़ा सा चलनी में ही वॉश कर लेते हैं। और इसी चलनी में ही इसका पानी हम करने के लिए चलनी में ही छोड़ देंगे। अब इसे हम चलनी में ही इसे छोड़ देते हैं पानी करने के लिए। सिंक के अंदर ही यहाँ टेढ़ा करके इसे रख देते हैं ताकि ये पानी इसमें का गड़ जाएगा। ये देखिए, इसे टेढ़ा करके इसी सिंक में ही इसे छोड़ देते हैं पानी करने के लिए। अब आगे का प्रोसेस देखते हैं। यहाँ देखिए, कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के लिए रखती हैं और इसमें करीब आधा चम्मच के करीब हम जीरा रखेंगे। और जब जीरा तड़कना बंद कर दे, तब इसमें हम प्याज और मिर्ची का भी तड़का लगाएँगे। ये देखिए, ये तड़कना बंद कर चुका है। अब इसमें हरी मिर्च का तड़का लगाते हैं और साथ ही अपने प्याज को भी डाल देते हैं। ये देखिए, मेरा प्याज मुलायम हो चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। हमें इसे ज़्यादा लाल नहीं करना है, क्योंकि पोहा में ज़्यादा लाल प्याज अच्छा नहीं लगता है। बस इसे सॉफ्ट करना है, ये सॉफ्ट हो गया। अब हम अब हम इस छोटी कटोरी है मेरे पास, इस छोटी कटोरी से ही हम दो कटोरी मटर लेते, लेंगे। ये एक कटोरी मटर है, एक कटोरी मटर और लेते हैं। ये देखिए, ये दूसरा कटोरी मटर है। दो कटोरी ही मटर हम लिए हुए थे और आपको भी बता दिए कि दो कटोरी मटर है।
अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक देंगे। आप जितना टेस्ट आप नमक का आप लेते हैं, आप उससे कम ही नमक लीजिएगा। अगर आप एक चम्मच नमक लेंगे तो आपको इसमें इस समय आपको एक चम्मच से थोड़ा कम ही नमक लेना है। मतलब आपका जो भी टेस्ट है उससे थोड़ा कम ही नमक लीजिए। ज़्यादा नमक पोहा में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। ये देखिए, ये मेरा छोटा चम्मच है। इस चम्मच से ये करीब आधा चम्मच के करीब ही मेरा हुआ। तो इतना हम इसमें नमक लेते हैं। ये बहुत जल्दी बनकर तैयार होने वाली रेसिपी है। इसमें कोई मसाला ज़्यादा लगता नहीं है, कुछ भी नहीं लगता है। और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। और बस इस टाइम पे हम इसमें पोहा भी ऐड कर देते हैं, चूड़ा को भी, और इसे भी मिला देते हैं। अगर आप हल्दी का उपयोग करते हैं, अगर आपको पोहा में हल्दी अच्छा लगता है तो आप इसी स्टेज पर ये मटर डालते समय आप थोड़ी सी आधी चम्मच हल्दी डाल दीजिए। लेकिन हमें पोहा में हल्दी बिल्कुल भी पसंद नहीं है और उसका लुक हमें अच्छा नहीं लगता है तो हम यहाँ हल्दी का उपयोग नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए हम बिना विदाउट हल्दी ही बनाएँगे इस पोहा को। और ये मिक्स हो गया अच्छे से। इसमें एक चीज़ और डालेंगे। ये देखिए, एक छोटा चम्मच है मेरा। इस छोटा चम्मच से हम पाँच चम्मच चीनी इसमें ऐड करते हैं। दो चम्मच और ये पाँच चम्मच। इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसमें एक चीज़ और ऐड कर रहे हैं, वो है गरम मसाला। तो यहाँ हम आधा चम्मच के करीब गरम मसाला ऐड कर रहे हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करते हैं और इसे एक मिनट के लिए कवर करके हम छोड़ देंगे। इन सबको एक जगह जमा करके हम इसे कवर कर देते हैं।
कवर करने के बाद हम फ्लेम को एकदम लो कर देंगे। एक मिनट हो गए, इसे चेक कर लेते हैं। फिर इसे एक बार हम फिर से चलाएँगे और फिर से इसे कवर करेंगे और इसी तरीके से आपको तीन बार इसे चलाना है और तीन बार इसे कवर करना है, एक मिनट के लिए इसे छोड़ना है। तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसे अच्छे से चलाकर अच्छे से मिक्स करके फिर एक जगह इसे हम जमा कर देते हैं और फिर से इसे हम दूसरी बार इसे फिर से हम कवर करते हैं और फिर से इसे लो फ्लेम पर हम एक मिनट के लिए छोड़ते हैं। दूसरी बार भी इसे हम चेक करते हैं और दूसरी बार भी हम इसे अच्छे से मिक्स करके और फिर से एक बार के फिर से हम इसे कवर कर देंगे। और लास्ट बार तीसरी बार भी इसे कवर कर देते हैं और एक मिनट के लिए इसे छोड़ते हैं और तुरंत इसे नहीं खोलेंगे। इस, इसे एक मिनट के बाद हम इसे ऑफ कर देंगे और फिर एक मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए मेरा पोहा बनकर रेडी है। आप अगर चाहें तो इसे हरी धनिया के पत्ती से सजा भी सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो पूरे वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए thank you, thank you for watching.